तो आइए दोस्तों, अब हम देखते हैं कि wwe रेसलमेनिया बैकलैश 2022 में क्या-क्या होगा। सबसे पहले बात करते हैं I quit match के बारे में, जो कि हो रहा है शार्लेट वर्सेस रोंडा रोजी के बीच में। रेसलमेनिया में रोंडा रोजी ने शार्लेट को टैप आउट करवा दिया था, लेकिन उस वक्त रेफरी बेहोश थे, जिसकी वजह से रोंडा रोजी जीत नहीं पाई और फिर शार्लेट ने रोंडा रोजी को हरा के अपने टाइटल को बचा लिया। रेसलमेनिया के बाद स्मैकडाउन में रोंडा रोजी आई और रोंडा रोजी ने कहा कि वो शार्लेट के साथ रीमैच चाहती हैं और इस बार जो रीमैच होगा वो नॉर्मल पिन या सबमिशन का मैच नहीं होगा, वो मैच होगा I quit match. Ronda Rousey के इस चैलेंज से शार्लेट ने साफ-साफ इनकार कर दिया और शार्लेट ने कहा कि मैं अब तुम्हारे साथ मैच नहीं करूंगी। लेकिन wwe के ऑफिशियल ने यह तय कर दिया कि रोंडा रोजी और शार्लेट फ्लेयर का मैच रेसलमेनिया बैकलैश में होगा, वो भी I quit match. जब शार्लेट से इस बारे में पूछा गया तब शार्लेट ने कहा कि मुझे खुशी नहीं हो रही है क्योंकि रोंडा रोजी तो रेसलमेनिया में हार चुकी है, उसे रीमैच देने का क्या फायदा। उसके बाद शार्लेट ने यह कहा कि वैसे भी I quit match तो मैं ही जीतूंगी क्योंकि इतने सालों से मैं ही अपने अपोनेंट्स को टैप आउट करवाते हुए आ रही हूँ, तो I quit match तो मैं ही जीतूंगी। अब रोंडा रोजी और शार्लेट के इस I quit match में मुझे ऐसा लगता है कि रोंडा रोजी जीतेंगी और रोंडा रोजी शार्लेट को हरा के बनेंगी न्यू स्मैकडाउन वुमेन चैंपियन। अब आइए दोस्तों, अब बात करते हैं टैग टीम यूनिफिकेशन मैच के बारे में। स्मैकडाउन टैग टीम टाइटल और Raw tag team title double title का मैच हो रहा है RK Bro versus the Usos के बीच में। Roman Reigns ने the Usos को कहा कि मैं चाहता हूं कि मेरे भाई the Usos के पास भी डबल टाइटल रहे, इसलिए तुम लोग जाके रॉ के टैग टीम चैंपियंस को चैलेंज करो और उन्हें हरा के डबल चैंपियन बन जाओ। The Usos ने वही किया जो कि Roman Reigns ने कहा। वो चले गए रॉ में और उन्होंने आरके ब्रो को चैलेंज कर दिया। आरके ब्रो भी इस मैच के लिए मान गए और फाइनली ये मैच हो रहा है रेसलमेनिया बैकलैश में, वो भी डबल टाइटल के लिए। इस मैच का विनर जो भी बनेगा वो बन जाएगा डबल टैग टीम चैंपियन। मुझे ऐसा लगता है दोस्तों कि इस मैच में the Usos RK bro को हरा देंगे और बन जाएंगे डबल टैग टीम चैंपियंस, क्योंकि अभी the blood line को wwe काफी ज्यादा पुश दे रहा है, तो इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि रेसलमेनिया बैकलैश में आरके ब्रो को हरा के the Usos बनेंगे new unified tag team champions. WrestleMania Backlash में रेसलमेनिया 38 का एक और रीमैच भी हो रहा है और वो मैच है cody Rhodes versus Seth Rollins के बीच में। रेसलमेनिया में रिटर्न आने के बाद cody Rhodes ने सेथ रॉलिंस को हरा दिया, तो अब सेथ रॉलिंस ने cody Rhodes से रीमैच मांगा है और cody Rhodes इसके लिए तैयार हो गए। रेसलमेनिया बैकलैश के इस मैच में मुझे ऐसा लगता है कि cody Rhodes जीतेंगे और cody Rhodes Seth Rollins को एक बार फिर से हरा देंगे, क्योंकि अब cody Rhodes का टाइम आ गया है कि वो टाइटल मैच करे, तो इसलिए अब सेथ रॉलिंस को हराने के बाद cody Rhodes जाएंगे Roman Reigns के पास और Roman Reigns को चैलेंज करेंगे। रेसलमेनिया बैकलैश में जो मेन टाइटल का मैच हो रहा है, यानी कि wwe यूनिवर्सल टाइटल का मैच हो रहा है, वो हो रहा है Roman Reigns versus Shinsuke Nakamura के बीच में। इस मैच में सबसे ज्यादा चांसेस यही है कि Roman Reigns Shinsuke Nakamura को हरा के अपने टाइटल को बचा लेंगे, लेकिन उसके बाद हमें ये देखने को जरूर मिल सकता है कि वहां पर आ जाए cody Rhodes और cody Rhodes चैलेंज करते हैं Roman Reigns को, वो भी wwe यूनिवर्सल चैंपियनशिप के लिए। तो दोस्तों आप लोग भी कमेंट में जरूर बताइए कि आपको क्या लगता है कि क्या cody Rhodes WrestleMania बैकलैश के बाद Roman Reigns को चैलेंज करेंगे या नहीं, और कमेंट में ये भी जरूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। तब तक के लिए दोस्तों thank you and good bye.